हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस लेक्चर में जो है हम अपनी साइड बार के ऊपर मज़ीद काम करेंगे, लेकिन उससे पहले जो है हमने जो प्रीवियस साइड बार क्रिएट की थी अपनी, उसके अंदर थोड़ी सी एडिटिंग करूँगा मैं कि मैंने इसकी जो थोड़ी सी गोलाई है इसके बॉर्डर्स की वो ज़्यादा दी हुई है, मैं थोड़ी सी कम करूँगा। तो उसके लिए मैं अपनी स्टाइलिंग में जाता हूँ। यहाँ पर ट्वेंटी पिक्सल के मैंने बॉर्डर्स दिए हुए थे, यहाँ पर ये है, मैं इसको टेन पिक्सल कर देता हूँ। अपने ब्राउज़र में आके इसको रिफ़्रेश करता हूँ तो टेन ज़्यादा कम, सॉरी वन लिखा नहीं गया, टेन पिक्सल सेव करने के बाद जब इसको रिफ़्रेश करूँगा तो ये हमारे राउंड हो गए। अच्छा, अब मैं यहाँ पर एक बॉर्डर दूंगा इस पूरे ब्लॉक को, तो वो देने के लिए जो है मैं यहाँ पर आता हूँ अपने डेमो साइट के अंदर। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि बहुत बारीक सा जो है बॉर्डर है जो कि नज़र नहीं आ रहा होगा आपको। मैं इसको जूम कर देता हूँ ताकि आप लोग इसको देख सकें इजीली। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं यहाँ पर कि आपको ये बॉर्डर नज़र आ रहा होगा साइड पे। हम ये बॉर्डर का कलर जो है मैं कैच कर लेता हूँ। ये देखिए चेंज हो रहा है यहाँ पे नेम, यहाँ पे कलर नेम चेंज है। जैसे ही मैं इसके बॉर्डर पे आऊँगा यहाँ पे कलर नेम चेंज है। थोड़ा सा फ़र्क है, लेकिन इतनी बारीकी में अगर आप लोगों ने करना है तो ठीक है, अदरवाइज़ ये भी ठीक है। तो इसको मैं बॉर्डर दे दूँगा वन पिक्सल सॉलिड और ये कलर। सेव करने के बाद जब हम अपना ब्राउज़र में आके इसको रिफ़्रेश करूँगा तो ये हमारे पास बारीक सा एक बॉर्डर आ जाएगा इसके अराउंड पर। अब हमारी रह गई रिसेंट पोस्ट्स। अब मैं इसमें आऊँगा अपने इंडेक्स फाइल में और जो हमारा पॉपुलर पोस्ट का जो टैब था, विजिट था, ये वाला, इस पूरे विजिट को मैं मिनिमाइज़ करके इस पूरे विजिट को कॉपी करके अगेन पेस्ट कर दूंगा। कॉपी करने के बाद यहाँ पर आके पेस्ट कर दूंगा और सिंपल यहाँ पर जो है पॉपुलर पोस्ट की जगह पर रिसेंट पोस्ट लिख दूंगा। ठीक है, ब्राउज़र में आके चेक करते हैं तो हमारे पास एक और बॉक्स क्रिएट हो गया है। अब इसी के नीचे जो है मैं यहाँ पर इसको मैं थोड़ा सा अलाइन कर लेता हूँ। अब इसी के नीचे बिल्कुल मैं एक और विजिट तैयार करूँगा, क्रिएट करूँगा, लेकिन उस विजिट में हम जो है मैं कैटेगरीज बनाना चाह रहा हूँ। तो वो किस तरीके से बनाएंगे कैटेगरीज, मैं इसके अंदर मौजूद जितना भी डाटा है विजिट के अंदर इसको मैं डिलीट कर लेता हूँ और कैटेगरीज के लिए मैं यहाँ पर दो डिव्स बनाऊंगा। पहले डिव रो बनाऊंगा और उसके अंदर मैं डिव कॉलम एक्स्ट्रा स्मॉल के लिए बनाऊंगा, एक्स्ट्रा स्मॉल और छः पीस, छः कॉलम बनाऊंगा, मल्टीप्लाई बाय टू से कर दूंगा कि मुझे दो चाहिए। अब इसके अंदर हमारा एक आएगा और इसमें हमारा दूसरा, दूसरी लाइन आएगी। मैं इसके अंदर एक यूएल का टैग बनाता हूँ जिसके अंदर एल आई मुझे चाहिए फाइव और उसके अंदर मुझे एक टैग चाहिए जिसकी वैल्यू हो कैटेगरी, और इसको मैं टैब दबा देता हूँ और इस पूरे को मैं कॉपी करके इसमें भी पेस्ट कर देता हूँ, इस वाले में भी। सेव करने के बाद जब इसको ब्राउज़र में मैं चेक करूँगा तो ये कुछ इस तरीके से शो हो रहा है हमारे पास ये। ओके, अब इसमें एक फ़र्क ये आ गया, इसी को मैं जो है कॉपी कर लेता हूँ, ये पूरी रो को। हमारे पास थोड़ा डिफरेंस आ गया कि मैंने ज़्यादा डाटा जो है वो डिलीट कर लिया। इसको मैं कट करके तो इसको मैं नोटपैड की फ़ाइल में रख लेता हूँ, क्योंकि मैंने थोड़ा सा ज़्यादा एरिया डिलीट कर दिया, तो मैं इसको फ़िलहाल ये विजिट को डिलीट कर देता हूँ और इसको अगेन कॉपी कर लेता हूँ इस पूरे विजिट को। तो ये हमारे पास ये आ गया। मैं इसके अंदर से पॉपुलर तक को, ये एच आर से नीचे नीचे जो डाटा है वो डिलीट कर देता हूँ यहाँ तक। पॉपुलर का डिव जो है वो यहाँ तक है, ठीक है, यहाँ से क्लियर कर देता हूँ। चेक कर लेते हैं, ये ठीक हो गया। ये अंडरलाइन शो कर रही है कि ये जो डिव क्लोजिंग टैग है वो इसका है। तो इसके नीचे यहाँ पर मैं लिखूँगा अपनी वही कोड जो मैंने बना चुका हूँ, लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पर कैटेगरीज की हेडिंग दे देता हूँ, ठीक है। और यहाँ से जो हमने नोटपैड में डाटा रखा है इसको मैं सारे को कट करता हूँ यहाँ से, नोटपैड को बेशक बंद कर लेते हैं। यहाँ पर आकर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ कोड को। सेव करने के बाद यहाँ पे आके ब्राउज़र में जब इसको रिफ़्रेश करूँगा मैं तो ये कुछ इस तरीके से हमारे पास शो हो रहा है, ठीक है। अब इसकी जो है थोड़ी सी स्टाइलिंग करूँगा, उसके लिए मुझे इनके ये बुलेट्स ख़त्म करने होंगे। तो यहाँ पर स्टाइल्स के अंदर आता हूँ मैं और पॉपुलर में मौजूद जो हमारे यूएल हैं और लिस्ट आइटम्स हैं उसके साथ मैं उसकी एडिटिंग करूँगा। तो पॉपुलर में मौजूद जो यूएल सॉरी यूएल में मौजूद जो लिस्ट आइटम्स हैं उनकी लिस्ट स्टाइल नन। ओके, जब रिफ़्रेश करूँगा अपने ब्राउज़र में आके तो इसके बुलेट्स जो हैं वो ख़त्म हो गए। तो ये था तरीक़ाकार हमारी कैटेगरीज जनरेट करने का। अब इससे नीचे हम जो है वो सोशल आइकन्स के लिए मैं टैब बनाऊंगा। तो सेम मैं वही चीज़ कॉपी कर लेता हूँ इसको पूरे को, यहाँ पर ये मेरा विजिट जो है वो यहाँ तक ख़त्म हो रहा है, यहाँ से इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और इसके नीचे यहाँ पे करके पेस्ट कर देता हूँ। लेकिन इसके अंदर जो है फिर मुझे एच आर से नीचे नीचे रहते हुए डिलीट करना पड़ेगा यहाँ तक, ठीक है। यहाँ पे एक और डिव जो है मेरे पास रह गया है, इसको भी मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। ये डिव इसका है। अब इसके अंदर मौजूद जो है वो मुझे चाहिए सोशल आइकन्स, और इसके अंदर मैं फिर एक रो का टैग डिव क्रिएट करूँगा और इसके अंदर मुझे एक और चीज़ चाहिए रो के अंदर, डिव की क्लास मुझे तीन चाहिए, कॉलम एक्स्ट्रा स्मॉल फोर, ठीक है। और इसको मैं टैब से इसको क्रिएट कर दूंगा, सॉरी कंट्रोल जी, इसको मैं मल्टीप्लाई थ्री से कर दूंगा। अब इसको क्रिएट करता हूँ तो रो के अंदर एक कॉलम आ गया है हमारे पास, ठीक है। चार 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 के मैंने तीन डिव बना ली हैं। बेसिकली चार जमा चार आठ और आठ जमा चार बारह, टोटल बारह एरिया बनेगा। तो एक एक के अंदर मैं एक एक इमेज लगाऊंगा। तो इसको लगाने के लिए मैं ए का टैग शुरू करूंगा। ए के अंदर मौजूद मुझे एक I am जी चाहिए, तो ए को मैं लिंक जो है वो अभी फ़िलहाल नहीं दे रहा, इसको मैं सिंपल हैश लगा देता हूँ यहाँ पर। और सोर्स यहाँ से जो है मैं इमेज के लिए I am जी के अंदर मौजूद जो फेसबुक का है उसको मैं यूज़ करता हूँ और यहाँ पर इसको सिंपली फेसबुक लिख देता हूँ और इस पूरे को मैं कॉपी कर लेता हूँ और इसके अंदर भी पेस्ट कर देता हूँ। और यहाँ पर फेसबुक की जगह पर ट्विटर का, ठीक है, ये ट्विटर का एक पेज था, आ, हमारे पास आइकन था, इसको यूज़ कर लेता हूँ और यहाँ पर ट्विटर लिख देता हूँ। और इसके अंदर, इस कॉलम के अंदर मैं अगेन से पेस्ट कर देता हूँ यही कोड, और ट्विटर की जगह पर गूगल प्लस का भी मेरे पास आया था तो मैं गूगल प्लस का यूज़ कर लेता हूँ और यहाँ पर भी आर्ट के अंदर गूगल प्लस लिख देता हूँ। इसको सेव करने के बाद जब मैं अपना ब्राउज़र में चेक करता हूँ तो ये कुछ इस तरीके से शो हो रहा है हमारे पास, ठीक है। तो ये आइकन थोड़े से बड़े हैं, इसकी हम सेटिंग जो है मैं बाद में करता हूँ, लेकिन इससे पहले जो है इसी तरीके से मुझे ये पूरी की पूरी जो रो का टैग है, मुझे ये सारा अगेन कॉपी करता हूँ, एच आर से लेकर ये डिव तक इसको कॉपी करके इसके नीचे पेस्ट कर देता हूँ। और यहाँ पर मेरे पास अगेन से वो आ गया है रो, एच आर के बाद यहाँ से शुरू हो रहा है, ठीक है। तो एच आर के बाद मुझे इसके अंदर और कौन कौन सा मेरे पास है था लोगो, इसको मैं इमेजेस ओपन कर लेता हूँ यहाँ से। इमेजेस मैंने फेसबुक लगा लिया है, गूगल प्लस लगा लिया, लिंक्डइन, और इसके बाद यहाँ पे आर्ट में भी मैं लिंक्डइन, ठीक है। और यहाँ पर लिंक्डइन के बाद स्काइप भी है मेरे पास, तो मैं स्काइप को यूज़ कर लेता हूँ, स्काइप, और यहाँ पर स्काइप लिख देता हूँ। और स्काइप के बाद कौन सा रह गया है, यूट्यूब, तो यूट्यूब का भी मैं यहाँ पर और यहाँ से आके मैं सेव कर लेता हूँ और अपने ब्राउज़र में यहाँ पे चेक करता हूँ। तो ये इस तरीके से हमारे पास सोशल आइकन्स शो हो रहे हैं। इनकी जो इमेजेस हैं उनको मैं शॉर्ट करने के लिए क्या करता हूँ कि मैं पॉपुलर के अंदर जो इमेजेस हैं यहाँ पे पॉपुलर नहीं मैं रखता, बल्कि यहाँ पे कैटेगरीज लिख देता हूँ, कैटेगरीज इसकी क्लास दे देता हूँ। और सेव करने के बाद स्टाइल में आकर यहाँ पर जो मैंने पॉपुलर की स्टाइलिंग की थी वो ही कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से, और यहाँ पर आके पेस्ट करके इसकी क्लास चेंज कर देता हूँ, जिसको मैं कहता हूँ कैटेगरीज। इसके मैं चेक कर लेता हूँ कि हमारा कोई फ़र्क नहीं पड़ा, तो ये इस तरीके से आ गया। उसमें बेसिकली क्या था कि हमने इमेजेस की भी साइजिंग दी हुई थी, जिसकी वजह से वो मसला कर रहा था। ये देखिए जैसे पॉपुलर के अंदर मैंने इमेजेस को हंड्रेड परसेंट दिया हुआ था, तो ये बेसिकली मसला कर रहा था। तो अब मैंने उसकी क्लास ही चेंज कर दिया, जिसकी वजह से अब इमेजेस के ऊपर कोई भी स्टाइलिंग अप्लाई नहीं हो रही, सो वो हमारे पास ओरिजिनल साइज़ में आ रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारी साइड बार तकरीबन कंप्लीट हो चुकी है। अब नेक्स्ट क्लास में हम जो है अपनी लेफ़्ट साइड जो पोस्ट एरिया है उसको क्रिएट करेंगे। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में मुलाकात होती है, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।